PG welcome you in PG point. तो देखिए, आप अपनी स्टडी कोई भी कर रहे हो, स्टडी के साथ में मीन्स कि आप डीएलएड कर रहे हो या बीएड कर रहे हो या कोई भी आप एजुकेशन से रिलेटेड ऐसा कोर्स कर रहे हो जिससे आपको आगे चल के क्या बनना है, टीचर बनना है, है ना। तो सीधी सी बात है, उसके लिए आपको यूपी टेट का पेपर देना पड़ेगा if you want to be a teacher in Uttar Pradesh, है ना। अगर आपने सीटेट क्लियर कर रखा है सो कोई नीड नहीं है, लेकिन आप यूपी टेट भी दे सकते हैं अगर आपको उत्तर प्रदेश में जॉब करनी हो, अगर आपका सीटेट नहीं क्लियर है तो, ठीक है। ये हो गया आपकी एक जानकारी। अब आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे पहली बात, और दूसरी बात यह है कि स्टडी के सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा ये है कि मैम बीएड, बीटीसी, ये डीएलएड ये सब करने के साथ हम जो है कैसे स्टडी करें यूपी टेट की, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना, ये हम आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। सो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पहले तो हम ये बता दें आपको कि ये जो पेपर होता है दो भाग में होता है। एक तो होता है आपका पेपर वन जिसे आप प्राइमरी भी कहते हैं, एक होता है आपका पेपर टू जिसे आप क्या कहते हैं, जूनियर भी कहते हैं, ठीक है। तो मैम कितने मार्क्स का होता है, क्या निगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है, पेपर इंग्लिश में आता है कि हिंदी में आता है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। यूपी टेट से रिलेटेड कोई डाउट्स आज के नहीं रह जाएंगे आपके, ठीक है। देखो, सबसे पहली बात तो ये इंटरमीडिएट लेवल का क्वेश्चन पेपर होता है। जो आपका UP TET paper one exam pattern होता है, ये कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप पेपर वन में सम्मिलित हो सकते हैं। हम्म, अब तो फिर मैम पेपर टू पढ़ना पड़ेगा क्या एट तक पढ़ाने के लिए? हमने कहा अभी वो भी आगे बताएंगे, पहले हम पेपर वन की बात कर रहे हैं तो आप उसको समझ लीजिए। और हाँ, पेपर वन और पेपर टू में डिफरेंस होता है syllabus का भी, ठीक है। तो बहुत ध्यान से समझिएगा चीज़ों को। प्रश्न पत्र को हल करने के लिए आपके पास डेढ़ सौ मिनट होते हैं, यानी कि आपके पास ढाई घंटे होते हैं, ढाई घंटे का समय मिलेगा आपको। क्वेश्चन पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है। और उसके बाद में <coughs> इस क्वेश्चन पेपर सबसे बड़ी बात है, डेढ़ सौ में से नब्बे मार्क्स लाने होते हैं जनरल वालों को, अर्थात सात परसेंट लाने होंगे। तथा अनुचित जो जाति, अनुसूचित जनजाति या पिछड़ा वर्ग है और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के उम्मीदवारों को डेढ़ सौ में से बयासी अंक लाने होंगे, ठीक है। समझ गए। जनरल वालों की पासिंग कितनी होती है, नाइन्टी, और उसके बाद में जो बाकी लोग होते हैं उनकी पासिंग कितनी होती है, एटी टू। इतनी बात समझ में आ गई। अब मैम क्या क्या सब्जेक्ट्स आते हैं तो समझिए, सब्जेक्ट्स आपके क्या आएंगे। क्वेश्चन पहला आएगा आपका बाल विकास और शिक्षण विधि, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी। ये तो ऐसा सब्जेक्ट है, ये ऐसी चीज है जो आप अपने डीएलएड और बीएड में ऑलरेडी पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। तो इसमें तीस क्वेश्चन आते हैं तीस मार्क्स के, इसीलिए कहते हैं पढ़ते चलो चीज़ों को, ये आपके टेट और सीटेट में काम आता है। जब भी मैं क्लासेस लेती हूँ तो मैं आपको ये बात ज़रूर बोलती हूँ। मैथ्स जो होती है, maths, elementary maths, basics maths आती है एकदम, जैसे फ्रैक्शंस वगैरह, तो वो भी हम आपको बताएंगे क्या क्या आता है। तो ये भी आपका तीस मार्क्स का आता है और तीस क्वेश्चन आते हैं, मतलब एक नंबर का एक क्वेश्चन। इसी तरीके से आपका ईवीएस पूछी जाती है, ईवीएस मतलब इन्वायरमेंटल स्टडीज, उसके भी आपके सेम सबके साथ ये रहेगा तीस नंबर के तीन क्वेश्चन। अब आती है मेन भाषा की बात, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा क्या भाषा एक तो आपकी लैंग्वेज फर्स्ट जो होती है वो हिंदी होती है, लेकिन जो लैंग्वेज सेकंड होती है इसमें क्या करना होता है आपको, या तो आप इंग्लिश ले लीजिए या उर्दू ले लीजिए या संस्कृत में से कोई एक आपको सिलेक्ट करना होता है। बहुत से बच्चे इंग्लिश चूज करते हैं, बहुत से बच्चे उर्दू भी ले लेते हैं, बहुत से बच्चे संस्कृत भी ले लेते हैं। तो आपको इनमें से कोई एक चूज करना होगा, वही उसी का आपको पेपर में उसी से जुड़े हुए तीस प्रश्न करने होंगे। ये तीस नंबर का होता है, तीस क्वेश्चंस भी इसके होते हैं। तो यानी कि डेढ़ सौ नंबर के कितने क्वेश्चंस करने हैं आपको, डेढ़ सौ क्वेश्चंस करने हैं। और जनरल वालों के इन डेढ़ सौ में कितने पासिंग हो गए, नब्बे, बाकियों के कितने हो गए, एट्टी टू। होप सो इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब देखिए वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं इसका डिटेल्ड सिलेबस आपको यहाँ पे नहीं डिस्कस करने वाली कि अब जो है बाल विकास के अंतर्गत आपको क्या क्या पढ़ना है सारी चीज़ें, है ना। या मान लीजिए उसके बाद में जो आपका सब्जेक्ट्स है, जैसे सपोज मान लीजिए इंग्लिश है तो इंग्लिश में क्या क्या आना है, है ना, ये सब चीज़ें हम आपको यहाँ नहीं बता रहे, आपको हम पीडीएफ दे देंगे ये वाली, है ना। हमारे आप TELEGRAM CHANNEL से जुड़ जाइएगा, TELEGRAM CHANNEL का नाम है PG Point, ठीक है, सर्च कर लीजिएगा या आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेकआउट करिए, यहाँ पे आपको मिल जाएगा मेरा चैनल, तो यहाँ से आप आराम से जुड़ सकते हैं, तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी। फिर अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट, भाषा दो में अगर आपने संस्कृत ली है तो क्या टॉपिक रहने वाले हैं। उसके बाद में अगर आपने दूसरा कुछ लिया है गणित, अब देखो गणित में बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं मैम क्या आएगा। देखो कुछ चीज़ें ये कैलेंडर हो गया, जैसे आंकड़े हो गए, धन हो गया, है ना, मापन परिमिति, तो कुछ चीज़ें आपकी ऐसी हैं जो नॉर्मल एकदम मैथमेटिक्स होती है वैसी है। कुछ चीज़ें आपकी ऐसी हैं जो आपको पढ़नी पड़ेंगी, जैसे कैलेंडर हो गया, आंकड़े हो गए, है ना, क्षेत्रफल, तो ये सब चीज़ें वो थोड़ी सी आपकी रीजनिंग का भी टच है आपकी मैथ्स में, ठीक है। अध्यापन संबंधी मुद्दे भी आते हैं, उसके बाद ईवीएस के अंतर्गत भी आप देख सकते हैं टॉपिक्स, ठीक है। अब बात आती है मैम पेपर टू की, तो पेपर टू में आपको कुछ नहीं बताना है मेरे को, ये सारी चीज़ें सेम वैसी ही रहने वाली हैं। डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे, डेढ़ सौ नंबर के होंगे, नब्बे जनरल वाले की पासिंग होगी, बा-, बाकियों की कितनी होगी, बयासी होगी। उसके बाद में देखो ज़रा फिर क्या है, <coughs> इसमें भी आपका पूछा जाता है बाल विकास, भाषा एक में आपकी आती है हिंदी, भाषा दो में आपको इसमें चुनना होता है, चाहे इंग्लिश, उर्दू, संस्कृत में से कोई एक। उसके बाद में ये तो तीस तीस क्वेश्चन हो गए, तीस तीस मार्क्स के आपके। पेपर टू की बात कर रही हूँ मैं, जिसे आप जूनियर का पेपर बोलते हैं। हाँ, एक ही दिन में, और दोनों पेपर एक ही दिन में होते हैं, एक आपका सुबह की मीटिंग में होता है, एक आपका शाम की मीटिंग में होता है। फिर देखिए गणित एवं विज्ञान शिक्षक के लिए गणित, ठीक है, सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए सामाजिक अध्ययन, और अन्य किसी शिक्षक भी आपको क्या करना है, अन्य किसी शिक्षक के लिए। यानी कि देखिए अगर आप मैथ्स, समझिए बात को, मैथ्स और साइंस के टीचर बनना चाहते हैं, हम्म, तो आपको विषय में मैथ्स और साइंस लेना पड़ेगा, यानी ऑप्शन ए सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप बाकी किसी चीज़ के टीचर बनना चाहते हैं तो आपको सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए सामाजिक अध्ययन या अन्य किसी शिक्षक के लिए आपको ये सब्जेक्ट्स लेने पड़ेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। कुल मिला के मैथ्स और साइंस वालों को ए ही लेना पड़ेगा ऑप्शन, जिसमें मैथ्स और साइंस के उनसे रिलेटेड सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स के पूछे जाएंगे। इतनी बात समझ में आ गई आपको? हम्म, अब देखो ये यूपी टेट का जो आपका जूनियर का पेपर है उसके बारे में यहाँ पे आपको सब एकदम डिस्कस किया गया है प्रॉपर, देख सकते हैं। मैं स्क्रॉल कर रही हूँ उसको जल्दी जल्दी, है ना। तो देखो ये तो कोई मीनिंग नहीं है यहाँ पे। आ, अब बात आती है कि मैम हाँ हाँ अब देखिए आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहली बात मैम क्या ये ऑफिशियली पीडीएफ, तो ऑफिशियली आपको डाउनलोड करना है, आप यूपीटीईटी सिलेबस ऑफिशियली डाउनलोड कर सकते हैं। एक क्वेश्चन बच्चों का बहुत रहता है कि मैम क्वेश्चन पेपर किस भाषा में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो दोनों ही भाषा में रहता है, बस केवल जो आपकी इंग्लिश जिन बच्चों ने लैंग्वेज ली होती है ना लैंग्वेज में, तो उनको वो इंग्लिश के क्वेश्चन तो सीधी सी बात है इंग्लिश में मिलेंगे, बाकी हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपका पेपर अवेलेबल होता है, आप जिसमें चाहे उसमें कर सकते हैं। कोई निगेटिव मार्किंग फिलहाल नहीं है, है ना। उसके बाद में क्या हर साल सिलेबस बदल जाता है? नहीं, हर साल सिलेबस नहीं बदलता है। उसके बाद में सिलेबस किसके द्वारा बनाया जाता है, तो आपका बेसिक शिक्षक परिषद उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यूपी टेट सिलेबस तैयार किया जाता है। और जो बहुत से बच्चों के क्वेश्चन होते हैं कि मैम क्या पेपर वन और पेपर टू का सिलेबस एक ही होता है? बिल्कुल नहीं, एक नहीं होता, अलग अलग होता है। मतलब टॉप सब्जेक्ट वही है बट लेवल अलग है और उसके अंतर्गत जो चैप्टर्स हैं वो थोड़े से अलग है, है ना। यूपीटीटी पेपर वन में पूछे गए प्रश्न की कठिनाई, हाँ जो लेवल होता है क्वेश्चंस का वो इंटरमीडिएट का लेवल इसमें लिया जाता है, ठीक है। और हाँ, और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं इसमें, और चार ऑप्शन होंगे, आपको एक ऑप्शन सही करना होगा। ये तो हो गई इतनी बात आपकी यूपी टेट से जुड़ी हुई। अब बात आती है कि मैम हम हम बीएड बीटीसी के साथ में कैसे पढ़े। देखिए यदि आपने एडमिशन लिया और आप फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या फर्स्ट सेमेस्टर में आने वाले हैं या फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट कर चुके हैं अपना, तो आप अपनी यूपी टेट की तैयारी अभी से ही शुरू कर दीजिए। क्या कहा मैंने? आप कहेंगे अरे मैम कैसे पॉसिबल है, मैं तो बीएड पढ़ रहा हूँ, वो इतना टफ है, या मैम मैम आप समझ नहीं रहे, उसमें फाइल्स बनाने होते हैं, असाइनमेंट बनाने होते हैं। देखिए चौबीस घंटे होते हैं आपके पास, ठीक है। अब इन चौबीस घंटे में आप किसी भी तरह मैनेज करिए, कितने घंटे निकालिए, दो घंटे, दो घंटे निकालिए। अब मैम दो घंटे निकाल लेंगे तो कंप्लीट कैसे करेंगे सिलेबस, सब कंप्लीट हो जाएगा। आप एक सब्जेक्ट उठाइए, मैंने क्या कहा, एक सब्जेक्ट उठाइए, चाहे आप बाल विकास उठाइए, चाहे चाहे आप लैंग्वेज उठाइए, चाहे इंग्लिश उठाइए, चाहे हिंदी उठाइए, चाहे मैथ्स उठाइए, कुछ भी उठाइए। और उसके बाद में उस सब्जेक्ट को क्या करना है आपको सबसे पहले, जैसे मान लीजिए सब्जेक्ट इसका पीडीएफ आप नहीं निकलवा रहे हैं, प्रिंट आउट नहीं निकलवा पा रहे हैं, तो उस सब्जेक्ट के सबका नहीं कर रहे मैं, जो आपको सब्जेक्ट सबसे पहले पढ़ने का मन कर रहा हो कि हाँ ये हमें आता है, या ये मेरा इंटरेस्ट है, हम यही पढ़ेंगे, पहले ग्रामर पढ़ लेते हैं या पहले चलो मैथ्स पढ़ लेते हैं, मैथ्स में तो हम धुरंधर भी है ना, चलो मैथ्स कंप्लीट कर डालते हैं, है ना। मैथ्स में तो तीस में से तीस लाने से कोई रोक ही नहीं सकता, मेरे को इतनी अच्छी मैथ्स है मैम मेरी। हमने कहा चलो ठीक है, चलो मैथ्स ही पढ़ लो आप। अब मैथ्स का क्या करना है, सबसे पहले तो आपको जो सिलेबस दिया मैंने उसके जो टॉपिक्स हैं वो चाहे एक पेपर पे लिख लो, क्या कहा मैंने, उससे एक माइंड सेटअप हो जाएगा कि आपको ये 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 पढ़ना है और इंटरमीडिएट लेवल का पढ़ना है। ये नहीं कि आप लीनियर इक्वेशन पढ़ना शुरू किए तो ग्रेजुएशन लेवल का पढ़ रहे हैं, नहीं पता चले एरिया चैप्टर तो पैराबोला का एरिया निकाल रहे हो जाकर के वहाँ ग्रेजुएशन वाला, वो नहीं करना है आपको, सिर्फ इंटरमीडिएट लेवल का पढ़ना है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले सिलेबस नोट डाउन कर लेना है जो इस पीडीएफ को मैं दूंगी वहां से, और उसके बाद में आपको एक काम करना है, इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर वाइज पढ़ना है। रोज आपको दो घंटे देने हैं, है ना। कितने घंटे देने हैं? दो घंटे। मैम पक्का? हमने कहा हाँ पक्का, बिल्कुल दो घंटे दे दीजिए आप, ठीक है। और अगर मेरे को टाइम मिलता है, अभी तो नहीं मैं आपसे प्रॉमिस कर सकती हूँ, लेकिन फिर मैं आप लोग अगर कमेंट्स करेंगे तो कोई एक सब्जेक्ट उठाएंगे, सुनो, कोई एक सब्जेक्ट यूपी टेट का ले लेंगे और उसमें क्या करेंगे, उसके पहले तो हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, ठीक है। थ्योरी चाहे तीन दिन एक चैप्टर को पढ़ाने में लग जाए, उसके बाद में उसके कुछ Mcqs वाले क्वेश्चन आंसर कर लेंगे। तो इससे थ्योरी के साथ हम लोगों के क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होते रहेंगे। हम आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर नहीं कराएंगे या सिर्फ थ्योरी नहीं कराएंगे। तो इससे क्या होगा, एक एक सब्जेक्ट करके प्रिपेयर होता चला जाएगा। आगे बात समझ में, इतनी बात समझ में। और याद रखिए फर्स्ट सेमेस्टर के आपके अगर एग्जाम होने वाले हैं तो पहले एग्जाम दे लो। अगर फर्स्ट सेमेस्टर के कंप्लीट हो चुके हैं तो देर बिल्कुल नहीं करो, बिल्कुल अपनी टेट की तैयारी करना शुरू कर दो। पूछो क्यों, तो वो क्यों इसलिए क्योंकि जब आपका सेकेंड सेमेस्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, मान लीजिए अगर आपका ये सेशन चल रहा है फर्स्ट सेमेस्टर में, आप प्रेजेंट में हैं, तो अभी से आपने पेपर दे दिया, तैयारी करना शुरू किया, सेकंड सेमेस्टर आपका और बढ़िया से निकल गया। जैसे ही आप अपने थर्ड सेमेस्टर में इंटर, एंटर करेंगे तो आ जाएगा तब तक दिसंबर, तो दिसंबर से पहले फॉर्म आते हैं और उसका जनवरी में पेपर होता है टेट का, तो आप ये आराम से दे सकते हैं, है ना। तो इसलिए मेरा मानना ये है कि आपको अभी से ही इसकी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और भी जो भी आपके डाउट्स हैं, सुनिए मेरी बात, जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप ऐसा करिएगा, इसी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर दीजिएगा, तो मैं आपके डाउट्स का एक वीडियो बना दूंगी, ठीक है। और बाकी यूपी टेट से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं या आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ सकते हैं, बाकी इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, है ना। और बाकी आपको Playlist दी हुई है चैनल पे, बीएड की क्लासेस भी चलती हैं, तो आप चाहें तो वहाँ से भी जुड़ सकते हैं। और डीएलएड की क्लासेस के लिए आप एक काम कर सकते हैं, एक चैनल आपको हम बता देते हैं जहाँ पर हम भी आपको टीच करते हैं, M A N I S H A C A D E M I, ये है डीएलएड वालों के लिए जहाँ पर मैं पढ़ाती हूँ, सर पढ़ाते हैं। और बाकी बीएड वालों के लिए तो यही चैनल है, ठीक है। सो ये आप कर सकते हैं। हम्म, बाकी आ, अगर आपके और भी कोई डाउट्स हैं, अगर आप चाहते हैं कि सीटेट का भी ऐसा ही वीडियो मैम बना दें तो मैम आपको सीटेट का वीडियो बना देंगे, या आप चाहते हैं कि मैम यूपी टेट का तो आपने ये हमको बता दिया, अब ना मैम आप डिटेल्ड सिलेबस का एक वीडियो बना दो, जो आपने ये सिलेबस नहीं दिखाया है एक एक सब्जेक्ट वाइज, उसका भी वीडियो बना दो। तो अगर आप कहेंगे तो मैं उसका भी वीडियो बना दूंगी, है ना। तो ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना और इतनी मेहनत के लिए आपको फटाफट से वीडियो लाइक कर देना है अगर आपके डाउट्स क्लियर हो रहे हैं तो, ठीक है। सो हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next video.